एक बार कमेंट्स की मादने हम से बता जाएंगे कि हमारी आवास और विज्विल्टी आप सभी देख ठीक से पहुंच पा रही है थोड़ा सा से सल लेट जरूर हुआ क्योंकि हां कोई संस की जो पीडियाप थी वो हम खोज रहे थे चलिए सातियों सभी मित्र सभी साती एक ब बिल्कुल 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 जितने भी साती हैं बिल्कुल वेरी गुड़ इवनिंग बिल्कुल भाई सभी लोग को गुड़ इवनिंग चलिए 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 साती क्लास से जुरुच के हैं और देख पा रहा हूं मैं कमेंट्स की माद्यम से हमारे तमा भी हमारे साथी है, सभी मित्रों को very good evening, चलिए भाई, good evening, good evening साथियो, very good evening, जितने भी साथी जुड़ चुके हैं, class है, बहुत अच्छा, और आज बेहतरीन प्रसनों की संक्ला के साथ मैं उपस्तित हुआ हूँ, चंद्रा इंस्टिट्यूट इलहावाद के YouTube चैनल पर, चंद्रा इंस्टिट्यूट इलहावाद, चलिए दोस्त, question number first on your screen, आपके screen पर, question number 1, और सभी लोग पढ़ेंगे, और करेंगे, question number 1, क्या कह रहा है, बताईए, क्या कह रहा है, sealant traits differ from other animals in having, तो जो sealant traits होते हैं, वे other animals से, आपने का differ from other animals in having, इनमें ऐसा क्या पाया जाता है, जो दूसरे animals से different होते हैं, skeleton के बेस पर, polymorphism के बेस पर, या nematocyst के बेस पर, bilateral symmetry के बेस पर, तो यह specific character है, sealant traits का, वो किसी में नहीं पाया जाता है, केबल और केबल sealant traits में पाया जाता है, आपको पता है, skeleton तो बहुत सारे ऐसी animals है, जो sealant traits में भी पाया जाते हैं, और उसक अगर हम बात करते हैं, nematocyst की, nematocyst is the stinging cells, specific character आप, specific character आप, यह किसका है, तो sealant traits का है, इसके इलावा यह किसी में नहीं पाया जाती, only nematocysts are found in sealant traits, और कितने लोगों ने किया है, इसका सही जबाब, पेतरीन दोस्तों, very good, C is the right answer, 100% इसका, सही जबाब क्या होगा, very good evening, सभी सातियों को good evening, stinging cells are nematocyst, और आपको बता है कि जो sealant traits होती है, इन पर stinging cells पाया जाती है, these are attack, यह ओफेंस और defense का का काम करती है, offense, defense के साथ साथ यह cells क्या करती है, अपने prey को hypnotize करने के लिए, उसमें सवस्तियन का secretion करती है, तो यह बहुत ही specific cell है, nematocyst cells are sealant traits, चलिए question number 2 आपके screen पर, सभी साथी पढ़ेंगे question number 2 on your screen, एक बर सभी साथी जोर लगाकर share कर देंगे, बहत अच्छा दोस्त, जितने भी साथी class से जड़े हैं, session को like और share कर देंगे, चलिए दोस्त, फटा-फट जड़ेंगे, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुछ, जितने भी प्रेटरी, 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 यल्टी, जियाएसी के, पेतरीन प्रसनों की स्रंकला के साथ मैं उपसे दोता हूँ, डेली ज़ातरी नो बजे, चंद्रा इंस्टिट्यूट इलहावात के YouTube चैनल पर, तो चलिए साती हो, question number 2 on your screen, क्या कह रहा, which are radial symmetry animals, एक सवाल ये समिमित किसमें पाई जाती है, तो बताएंगे, अरीय समिमित, जब बात करते हैं, अरीय समिमित की, और ये जो समिमित ही होती है, जिसको radial symmetry कहते है, इस फाउंड इन सीलन ट्रेट्स में, एकाइनो डर्मेटा में, बोथ आफ दी इस और मोलस्का में, देकि मोलस्कंस में radial symmetry न काइनो डर्मेट्स होती है, एकाइनो डर्मेट्स की अगर हम बात करते हैं, जो S-fish होती है, जो तारामीन starfish होती है, तो आपको बताएं कि जो starfish होती है, कौन सी फिस भाई, starfish और उसके सासा sealant rate की सभी members में, इन दोनों members में, अरीय समिमित radial symmetry पाई जाती है, तो इसका answer क्य ideal symmetry पाई जाती है, बहुत अच्छा दोस्त, और सभी के सभी मित्रे इसके जितने भी साती गलास से जड़ी हैं, बेतरीन डंग से कर रहे हैं सर, आपने का sealant rates के साथ साथ, एकाइनो डर्मेटर भी इसका सही जबाब होगा, चलिए दोस्त, question number, question number 3 on your screen, question number 3, और बहुत अच् questions जो मैं solve करा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, मैं तर डारेक्ट questions आपको एक्जाम में इसी टाइप के मिलेंगे, और आप फड़ा-फड़ questions को solve करके, एक्जाम में selection लेने का काम करेंगी, question number 3, आपके screen पर, which of these not are sealant rates, निमनलिकित में से कौन सा एक sealant rates नहीं है, 20 silverfish है, jellyfish ह C. Anemone है, या Phycelia, अगर हम बात करते हैं, silverfish की, तो आपको पता है कि silverfish, jellyfish, these are not, ये भाई नहीं होती है, क्या, सबसे पहले तो जानिएगा, these are not, इनके नाम के आगे fish लगा रहता है, but these are not true fish, ये सत्य मचली नहीं होती है, these are false fish, लेकिन jellyfish की बात करते हैं, तो jellyfish ये Aurelia है member of sealant rate का है, C. Anemone और Phycelia, ये सभी sealant rates के में ही member है, but silverfish, silverfish member of arthropoda, ये भाई बताए किस का member है, तो arthropoda का member, भाई बताए, arthropoda का member कौन सा आता है, silverfish, तो these are not, आपने का sealant rates, इसमें कौन सा answer होगा, A, और जितने सातियों नहीं answer A किया, बिल्कुल 100% आपने का silverfish, ये इंसे आता है, member of arthropoda है, it is not not member of, इसका sealant rates का member, नहीं है, और थीरी का answer चाहिए, क्या होगा, तो A, प्रसन नमबर 4, on your screen, प्रसन संक्या 4, आपके screen पर, प्रसन नमबर 4, on your screen, आपने का, आपके screen पर प्रसन नमबर 4, देखिए, क्या कह रहा है, सभी साती फटा-फट पढ़ेंगे phylum sealant rate has remained at the level of organization, भाई, sealant rate में कौन से कौन सा level of organism होता है, बताइए, अगर पूचा जाता है, कि जो undveloped होते हैं, उनमें कौन सा होता है, cellular grade of organization, क्या होता भाई, cellular, जैसे इसे पहले में लोग पोरी फेरा और प्रोटो जोहांस की member पढ़े थे, उसमें आपने बताया था कौन सा था भाई, cellular grade of organization, बट sealant rate के member जो होते हैं, वो क्या होते हैं, tissue grade, इनमें tissue का formation हो जाता है, तो tissue grade of organization, member आप जब sealant rate की बात करते हैं, इसमें tissue का formation हो जाता है, तो these member आप organ system level of organization, organ system का development नहीं होता है, organs बनते हैं, organ भी नहीं बनते हैं, ना तो अंग तंत्र बनते हैं, नहीं बनते हैं, tissue grade of organization, बिल्कुल जी हां, आपने का जितने भी sealant traits की member होते हैं, सभी sealant traits की members में, आपने का tissue का formation होता है, तो tissue grade of organization occurs in sealant traits, sealant traits के जितने भी member होते हैं, वे सभी tissue grade of organization होता है, और बेतरीन दोस्तों, सभी सभी साथी, जितने भी सात ही है, सभी की सभी मित्र, इसका राइट एंसर कर रहे हैं, C, इस राइट एंसर, question number, question number 4 का सही जबाब क्या होगा, C, चलिए, next number 5, आपके screen पर, question number 5, आपके screen पर, और क्या कहरा, sealant traits are characterized by, हम कैसे इसका, कौन सटा लगठ चड़ा जिससे हम जानेगे कि यह sealant rate का मेंबर है या नहीं है तो अगर सबाल यह पूचा जाता कि sealant rates are characterized why तो उसके skeleton के दोरा या stinging cells के दोरा, intracellular digestion के दोरा या aquatic habit के दोरा तो specific characterized by sealant rates, by sealant rates को हम differentiate करते हैं, वो specific character कौन सा है मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपसे, nematocyst cells is the specific character of sealant rates और stinging cells, इसका सही answer होगा जो stinging cells होती है, stinging cells के दोरा यह क्या करता है, भाई बताइए, यह prey को क्या कर देता है, आपने का prey को मारने का काम करता है, यह hypnotize का काम करता है और उसमें glutathia, नामक Sebastian सोड़ने का काम करता है, जिससे क्या होता है, यह अपने stinging cells के दोरा offense और defense करता है, क्या करता है offense and defense करने का काम करता है, तो offense and defense का काम किसके दोरा करता है, निमेटो सिस्ट यह, stinging cells के दोरा, it is the specific character of, it is the specific character of, sealant rates, बेतरी इंसातियों, सभी के सभी मित्रों ने दिया है, इसका सही जवाब 5 का B, जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, जितने भी साती इकला से जड़ुई हैं, और सभी के सभी साती इसका दे रहे हैं, सही answer, question number 6 on your screen, 6 number प्रसंद आप लोग पढ़ेंगे और करेंगे फटा-फट एंसर, what is the characteristic feature of sealant rate, sealant rate का कौन सा एक characteristic feature है, भाई, sealant rate की सबसे पहले हैं, पहचान कर लेते हैं, कि sealant rate की members हैं, कौन से कैसे पहचानेंगी, यह sealant rate से हैं, क पहे जाते हैं, tentacles around the mouth, इनके mouth के उपर चारों तरफ से tentacles around होते हैं, या gastro-vascular cavity पहे जाती है, none of the above, जब हम बात करते हैं, characteristic feature, अगर stinging cells या nematocyst होता है, तब तो उसके दौरा पहचान लेते हैं, या इनके mouth part पर, जो sealant rate की member होते हैं, इनके mouth part जो hypo-storm होता है, यहां से बह सारे मित्र क्या arise होते हैं, तो tentacles, यहां पर जो tentacles होते हैं, वो कहां पर arise होते हैं, हाइपो-storm पर, कहां पर, हाइपो-storm पर, हाइपो-storm पर, इसके mouth part पर, tentacles arise होते हैं, और that is the specific character of sealant rates, तो sealant rates का यह बहतरी इन करेक्टर क्या होगा, बेरी गुड़ दोस्तों, सभी के सभी स साथ ही इसका answer कर रहे हैं, आपने का specific character of hypostorm पर इसके क्या पाय जाते हैं, तो tentacles, जो tentacles होते हैं, इनहीं के दौरा यह क्या करता है, moment करता है, तो अगर सवाल यह पुचाता है, यह tentacles found on, यह tentacles कहां पाय जाते हैं, hypostorm पर, mouth part पर पाय जाते हैं, it is the specific character of sealant rates, question number 7 आपके screen प PGT, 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 LT, GIC के लिए बहुत जादा महत्पूर सवाल है, कई बार परिच्छा में पूचा हुआ है सवाल, metagenesis occurs in, hydra में पाय जाती है, ovelia में पाय जाती है, aralia में पाय जाती है, tubipora में पाय जाती है, metagenesis किसमे होती है, अगर सवाल यह पूचा जाता है, metagenesis occurs in, metagenesis occurs in, कि बार, dnaट जाती है,alsimk में होती है, ovelia में, aralia में, tubipora में, hydra में, सबसे पहले तो देखेंगे, matagenesis, polyp और medusa की stages होती है, metagenesis का मतलब यहां पर आपने का जो polyp और medusa की stages होती है, भाई बताएजिए जो polyp और medusa की stage पर inका क्या किया गया, polyp और medusa की stage के बेस पर Finn इनका classification और जितने लोगों क्या बात आइक कहते हैं और इसलिए ओवेलिया मेंटरी पूराइट कहते इसको सभी साहती बिल्कुल बेत्री बेत्री दोस्तों सभी कि सभी साहती एंसर कर रहे है राइट उसीड मेजोगिलिया is present in the phylum सभाल बूचागा मेजो गलिया मेजो गलिया में प्रीजन इन डूलम ऐफ्लेभा गलिए जाती है मेजो। इस फॉंड इन उदंक इसिज्ट अबी ऑट की आठका किया वात ढ़ात है और कौन देता है सबसे पहले सबसे पहले ऐंशर सिलंड यांश लैट ऑट किया व tu मेडि जू मिजो यूडिया पाई जाती है और अपने के मिजो इलिया इस स左 यह है जो मिडल रीजन होती है लेयर के वीच में वो कौनसी लेयर होती है मीजो गिलिया इस फाउंडेंज सीलन ट्रेटा चलिए प्रसन नंबर प्रसन नंबर 9 आपके स्क्रीन पर और क्या कहा रहा है प्रसन नंबर 9 सभी लोग पढ़ेंगे फटा-फट बहुत अच्छा सवाल है य अगर सब्सक्राइब जाता है अगर सवाल यह पूचा जाता है अगर सवाल यह पूचा जाते हैं बताईे बाई, बाई, भाई पल्याकित फॉर्म और देट फॉर्म एइनसर सी किया, क्या बात है, दोस्त, क्या बात है, C इस राइट एंशर, कुष्चा नमबर 9 का सही जबाब क्या होगा, C 100% इसका सही जवाब है Polymorphic off sealant rates क्या वात है दोस्तों पहुत अच्छा वेत्री इन प्रस्ट नंबर 10 आपके question question नंबर 10 on your screen फिर से है Portuguese man of war is किसे कहते हैं member का नाम बताईए Ovelia को, Aurelia को या Platypus को या Physelia को भाई Ovelia, Aurelia Ovelia, Aurelia ये तो दोनों होंगे ही नहीं जब मैंने का Portipus, Porticus man of war किसे का जाता है Platypus, Platypus ये होता नहीं है तो answer क्या जाएगा Physelia, क्या वात है दोस्तों क्या वात है और पहले दिया है सबसे पहले answer दिया है एक तदवीने और ये ही होती ही तैयारी, ये ही होती ही जब बेतरी दंगस्याप करते हो तैयारी तो सबसे पहले answer किसने दिया आपने का यहाँ पर जो answers देने बाले हमारे साथी है जो मित्र है वो आपने का इसका सही जबाब क्या होगा 5 से लिए 10 नंबर प्रसंद का सही जबाब क्या होगा D Question number 11 on your screen प्रसंद संक्या 11 है आपके स्क्रीन पर सभी लोग पढ़ेंगे और करेंगे फटा-फट एंसर क्या कह रहा function of function of dactylojoids of polymorphic colonias बता ही जब function of dactylojoids dactylojoids का मतलब ये है जैसे ये digits है digits का मतलब जैसे हमारा हाथ है और हाथ में बहुत सारी fingers है तो इससे हम लोग क्या कहें function of dactylojoids in polymorphic colony offense and defense ये nutrition ये locomotion या reproduction तो भाई जो function करती है इनका main function क्या होता है मैंने कहाता जो dactyloids members का main function क्या होगा तो भाई बताईए सभी लोग और कौन कर रहा है सबसे पहले answer क्या बात है offense and defense और 11 का सबसे पहले answer किया है सबसे पहले answer किया है और इस वार करती है answer 11 का 11 का 11 का answer करते है भाई गगन बिलकुल गगन बिवेक आनंद उसके बाद अमरता पंडे ये सभी के सभी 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 answer कर रहे है क्या बात है बिलकुल सभी हो बिलकुल बिलकुल जितने लोगोंने सभी answer किया मैं 100% देख रहा हूँ और offense and defense का का काम करते है जो nematocyst stinging cells होती है इनके जोरा सीलिंट रिटा के मेंबर offense और defense करने का काम करते है कुश्चन नमबर बार है आपके स्क्रीन पर कुश्चन नमबर बार है क्या कह रहा है इस्टेटो सिस्ट आर फाउंड इन ये स्टेटो सिस्ट होते क्या है तो इस आर वैलेंसिंग औरगन इस आर वैलेंसिंग औरगन बताईए ये कह होते है वैलेंसिंग औरगन होते है तो बैलेंसिंग औरगन है आपने का स्टेटो सिस्ट आर वैलेंसिंग औरगन फाउंड इन ये परामीसियम में पाय जाते हैं eldest में पाया जाते हैं एक सी okay होगा बताई यह पैस्ट नहीं स में नहीं पाया जाते हैं और ख्रम समेह में पायार बारे का बी और बी फार बेस्ट और सबसे पहले किस ने दिया एंसर इस वार तो नहीं देख पा रहा हूं बहुत सारे मित्रों ने अंसर कर दिये बिल्कुल इस्टेटोसिस्ट इस्टेटोसिस्ट आपने का यह बैलैंसिंग और्गन होता है चलिए question number question number question number question number question number 13 on your screen. Medusa the reproductive stage is founded. मैंने का था इसकी medusa और polyp stage के base पर ही इसका क्या किया गया था? रिप्रिड अ क्लैसीफिकेशन. जो क्लैसीफिकेशन किया गया था पॉलिप और मेडुसा इस्टेस की बेस पर किया गया था एंतो जोवा हाइड्रो जोवा उसके साथ-साथ आपने का यहां पर कई क्लास वाटे गये थे हाइड्रा या सी अनिमॉन में या स्टार्फिस में या ओवेलिया में तो भाई जब इसका क्लैसिफिकेशन किया गया था बताईए हैड्रो जोवा क्यों पूरा इसकाइफो जोवा एंतो जोवा तो अगर सात्य यों मताएं कि सभी इसबी फटाफट चल्दी सी तेरे का तेरे का तेरे का मेडुसा मेडुसा stage is found in, बताइए, medusa stage is found in, आपने का जो metamorphosis होती है, metamorphosis में, बताइए, मेटा, ये सवाल बहुत importance है, कि metagenesis, metagenesis occurs in, metagenesis occurs in, अभी मैंने कर आया था थोड़े दिर पहले, और ये किस में होता है, ovelia में, और ovelia में medusa stage में क्या होता है, reproduction occurs होता है, तो hydra नहीं होगा, cnm1 नहीं, starfish नहीं, answer क्या होगा, ovelia, और जितने लोगों ने answer, d किया, d for dance, बिल्कुल dance करिए आप लोग, बिल्कुल, और सभी के सभी मित्र हमारे questions के साथ-साथ dance कर रहे हैं, चलिए question number 14, on your screen, क्या कह रहा है, question number 14, gonards of ovelia occurs, भाई, ovelia की जो gonards होते हैं, वो कितने पाए जाते हैं, और कहां पर पाए जाते हैं, बहुत important सवाल है, अभी कुछी दिन पहले मैंने offline के glasses में, online के glasses में पढ़ाया था, तो ovelia की जो gonards होते हैं, इन hydra stage में पाए जाते हैं, और in basis of tentacles of medusa में पाए जाते हैं, या, blastocyus में पाए जाते हैं, radial canal of medusa, और medusa की radial canal में पाए जाते हैं, तो सवाल, जब भी सवाल पूचा जाता है कि गौनर्स तो ध्यान दीजेगा गौनर्स इसमें कहां पर होते हैं गौनर्स इसमें कहां पर होते हैं तो गौनर्स यहां पर कहां पर होते हैं फोर पेर गौनर्स फाउंड इन फोर पेर गौनर्स फाउंड इन यह कहां पर पाई जाते हैं तो भाई रेडियल कैनल के पास पा के radial canal के पास पाई जाती है और जितने लोगों ने answer D किया वो 100% सही कर रहे हैं आपने का इसमें Ovelia में इसमें क्या होता है Medusa stage के पास gonards found होते हैं तो बिल्कुल और ये radial canal में बनते हैं आपके स्क्रीन पर सभी लोग पढ़ेंगी और करेंगी फड़ा फड़ा एंसे को सबसे पहले तो एक कामन नहीं बता दूँ आपको Ovelia को C for V कह देते हैं Ovelia को क्या कह देते हैं इसको भाई C for V कह देते हैं तो सबाल ये पूछा जाता है कि C for के नाम से हम किसे जानते हैं तो Obelia is also known as, इसको हम C for कहते हैं, और यह Chris class का member है, पता ही, साइफैनोफोरा का, हाइड्रोजोगा का, सीलेंट्रेटा का, या एसीलोमेटा का, तो भाई देखीगा, जो Obelia है, इस बिलॉंग टू दा क्लास, जब क्लास की बात करेगा, तो साइफैनोफोरा, हाइड्रोजोगा, तो Obelia के लिए क्लास कौन सा आता है, तो दा क्लास Obelia, इसकी जो stage होती है, भाई बिताइए, वो कौन सी होती है, पॉलिप, और यहां पर जो stage होती हो, किस में पाई जाती है, हाइड्रोजोगा के मेंबर्स में पाई जाती है, सीलेंट्रेटा, एसीलोमेटा, साइफैनोफोर लार्वा किसका मेंबर है, हाइड्रो जोगा का मेंबर है, तो जितने मित्रों ने, जितने सातियों ने इसका एंसर हाइड्रो जोगा किया, वो बिल्कुल सही किया, चलिए, next number question 16 on your screen, in sealant trades, the characteristic larva बहुत ज्यादा importance है, कहा गया, कि sealant trades का जो लार्वा है, जो characteristic लार्वा है, उसे हम क्या कह जेते हैं, बताइए, आपने का, ओंको इस्पियर लार्वा, या सिस्टी सरकस लार्वा, या प्लैनला लार्वा, या रैप्डटी फॉर्म लार्वा, जब लार्वा आप sealant trade की बात करता है, कि sealant trades में, कौन सा लार्वा पाय जाता है, लार्वा is found in sealant trade, तो आपक की दोनों लार्वा किसमें पाय जाते हैं, ये लार्वा भाई, हलमेंथीस की हैं, किसके हैं, हलमेंथीस में पाय जाते हैं, किसमें हलमेंथीस, रैप्डटी फॉर्म लार्वा, रैप्डटी फॉर्म लार्वा is found in ascaris, ये किसमें पाय जाता है, ये भी हलमेंथीस का ही करते हैं बिल्कुल दोस्त मैंने कल कहा था आप सोगों से कि जो लोग लार्वा को याद कर लेंगे बिल्कुल प्लैनला एंड इफाइरा लार्वा अब अरेलिया का होता है बिल्कुल अगर सवाल यह पूचा जाता है जो इफाइरा लार्वा होता है पताये दोस्त कौनसा ला इस बाई जातने आरेलिया यह किसमे पाया जाता है अरेलिया आरेलिया का जो लारवा होता है किससी इसे हम पाय भूठे है इस प्लम हम्हारलिया लारवा फॉक्सकॉлом इससे में आरेलिया पाया है झोडिया की स्थी नंब्रला vit Après इस इस फीशंडे विलिए यह जातीए थिक मीजोगलिया पाई जाती है, absence of mouth, इनमें mouth absence होता है, dominant polypoid phase, इनकी जो polypoid phase होती है, बहुत dominant होती है, देखिए भाई, सबसे पहले मैं आपको बता दू, skyfojoa के जो members होते हैं, यह developed होते हैं, hydrojoa, skyfojoa, anthojoa, तो यहाँ पर हम बात करते है, skyfojoa, तो skyfojoa are characterized by, इनमें थिन नहीं, इनमें कौन सी मीजोगलिया पाई जाती है, थिक मीजोगलिया is found in skyfojoa, इनकी जो middle membrane होती है, मीजोगलिया, वो कैसी होती है, थिक होती है, क्या बात ह सिस्टी सरकर्टीनिया सुलिया, बहुत अच्छा, आपने सवी के सवी सातियों ने, थिक मीजोगलिया, थिक मीजोगलिया, बहुत सारे तमाम मित्र हमारे हैं, जो class से जुड़ूए है, और बिल्कुछ सही answer कर रहे है, 17 का, 17 का B, और बेतरीन कर रहे है answer, question number 18, बताइए सात question number 8, आपके screen पे आ रहा है, और देखता हूँ, कौन बताता है, सबसे पहले इसका answer, देखिए, बहुत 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 सवाल, बहुत सवाल, which has no skeleton, whatever, starfish, jellyfish, butterfly, sponge, बताएए, which has no skeleton, whatever, nimle liquid में से whatsoever, nimle liquid में से कौन सा skeleton नहीं रखता है, बताएए, कौन सा skeleton नहीं रखता है, लेकिन, अगर पूचा जाता है, starfish, jellyfish, butterfly, या sponge, कितने लोग बता पा रहे हैं, कितने लोग बता, अरे भाई, sponge का classification ही skeleton के base पे किया गया था, आप कहाँ हो, D लगाने वाले, जितने लोग D लगा रहे हैं, आपको बता की sponge का classification, किसके दोरा किया गया था, skeleton के base पर ही, sponge को classified किया गया था, butterfly, butterfly आपने का, ये, आर्थो बोडा का मेंबर है, इंसेक्टा, starfish, एकानोटरमेटा का मेंबर है, तो इन सभी में skeleton क्या होता, पाय जाता, बट जेली फिस में skeleton नहीं पाया जाता है, और 18 का सबसे पहले answer द पंडे ने दिया था, answer 18 का सही, वावा, क्या बात है मृता, वावा, जेली फिस सही answer होगा, चलिए दोस्त, question number, question number next on your screen, question number 19 आपके screen पर, प्रस्ण संख्या, 19 क्या कहरा है सात्यों, which of this is bio-lumniscent, हम किसी कहते है, किसी कहते है, जैव इस पुरदीप्त का bio-lumniscent, ये बहुत importance है, और ये light emitting करता है, आपने का क्या करता है, lightening करता है, तो अगर सबाल पूचा जाता है, कि lightening insect किसको कहते है, lightening sealant rays किसको कहते है, तो भाई, lightening करने वाला, अगर पूचा, lightening करने वाला, तो cuttlefish है, phacelia है, jellyfish है, जैली फिस है, आलाफ दीज है, बताइए इन में से कौन सा एक bio-lumniscent के नाम से जाना जाता है, which is known as, which is known as bio-lumniscent, और इसमें भाई, कौन सा आता है, member, aralia आता है, आपको पता है, कौन आता है, aralia, और aralia किसको कहते हैं, jellyfish को, और कितने लोगों ने answer सही किया, क्या बात है, कहते है, D 100%, D नहीं, C 100%, बिल्कुल, phacelia को कहते हैं, अर jellyfish को कहते है, jellyfish is known as, jellyfish को कहते है, jellyfish is known as, jellyfish is known as, आपने का, jellyfish is known as, बताइए सभी के सभी साथी, इसको bio-lumniscent कहते हैं, an example of skypho-joa, skypho-joa का example क्या होगा, तो अगर सवाल यह पूचा जाता है, कि जो skypho-joa के member होते हैं, इन में, इन में जो members होते हैं, बो stage polypore medusa, बोथ develop होती है, कि कोई एक develop होती है, तो बताइए सभी साथी फटाफट, skypho-joa के जो members होते हैं, अगर सवाल यह पूचा जाता, कि इन में कौन सी stage पाई जाती है, मीजो गिलिया तो होती है, बट इनकी कौन सी phase dominant होती है, या दो कौनों phase पाई जाती है, तो आपको बता है कि इसकी जो medusa phase होती है, कौन सी phase? medusa phase होती है, वो क्या होती है, dominant होती है, कौन सी phase dominant होती है? Medusa और polyface dominant होती है, members are marine, इनके members कैसे होते है, marine होती हैं, और इन में कौन-कौन सी members आती है, catfish, silverfish, cuttlefish, jellyfish, तो अगर सबाल यह पूचा ज दौवाग के मेंबर कौन से होंगे तो भाई बताई जो अरेलिया है इसका जब इक्जाम्पल है बताई साथियों और अरेलिया किसको कहते हो जेलिफ इसको एंसर क्या जाएगा 20 का सवाल का answer होगा D, और जितने साथी इसका answer D कर रहे हैं, वो 100% right है, question number 21 आपके screen पर, चलिए question number 21, skyfo, आपने का, skyfo joan, medicine, and more commonly known as, बताए, skyfo, joan, medicine, जो more commonly known as sea animal, या corals, या hydra, या jellyfish, बतादो भाई, बतादो, अभी मैंने brief discuss किया था, इसके बारे में, इस सवाल को दो घूर दोगे, और गूला काला हो जाएगा, चलिए दोस्त, फटा फटा जल्दी से बताईए, जल्दी से बताएंगे, question number, question number आपके screen पर है, और बेतरी इन तरीके से देंगे answer, सभी साथी, पताए, skyfo, joa, medicine, question number 20, बहुत अच्छा सवाल है, सबसे पहले तो ये इस्तियार लगा लेंगे, TGT, PGT, TGT, PGT, 300 करोड़ बार सवाल पूचा गया, जितने भी साथी है, जितने भी साथी है, वो जब practice अच्छे से गरते हैं, जब पढ़ाई अच्छे से गरते हैं, और लगातार आप राजीव सार के साथ, चंद्रा इंस्ट्ट्ट के इलावाद की यूट्यूब चैनल पर, रात्री 9 बजे practice session चे जड़के, और 2000 करते हैं questions का answer, तो ये important question है, अगर TGT, PGT में, ये 300 करोड़ बार पूचा हुआ सवाल है, भाई, कितनी बार कूचा हुआ है? बहुत बार पर इच्छा में आया सवाल, कि अरेलिया, सोरी, इफाइरा, इफाइरा इस दा लार्वा आफ, ये किसका लार्वा है, बताईए, सबी लोग, अवेलिया का, C. एनिमॉन का, क्या बात है, अरेलिया की जो लारवल स्टेज होती है, क्या बात है, डी, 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 अरेलिया, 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 बहुत अच्छा दोस्त, जितने वी साथी क्लासे जुड़े हुए हैं, सभी मित्र दुआधार तरीके से दे रहे हैं, question का answer, जितने साथीयों ने इस सवाल क पढ़ा, तो मैंने का इसको बिल्कुल, और नोट कर लो, याद कर लो, जिमाग में, सेट कर लो, ये सवाल हर बार परिच्छा में बूचा जाता, इम्पोर्टेंस है, लारवा मैंने कहा, एक पेज में लिखकर, जहां बैठके पढ़ती हो, भी जिपका कर, आप याद कर लि लो, ऊbिणी उन, डाराव मैं, बताईए, लो, उन, जैली फिस, लिप, ये जैली फिस में, उन तो, और रीजेपिसन, के रूप में, कीमारेफिसन, के रूप में, वैलैंसिंग के रूप में, या आल-ell आफ़ ये की जब टेंटिकलो सिस्ट की बात करेगा जब टेंटिकल्स की बात करेगा तो बताइए मित्र टेंटिकल्स मैंने कहा था ये क्या करते हैं टेंटिकल्स क्या करते हैं तो टेंटिकलो सिस्ट की बात करते हैं इनको इस्टेटो सिस्ट भी कह देते हैं और इस्टेटो सिस्ट और और Tentaclocyst का काम, जो main function अगर पूचा जाता है, तो इनका main function क्या होता है, बताइए भाई, Tentaclocyst का main काम क्या होता है, तो balancing करने का काम करते हैं, और कितने लोगों ने इसका answer, अरे क्या बात है, बहुत लोग तो D दे रहे हैं, लेकिन बहुत लोगों ने answer C दिया, बिल्कु is right answer, balancing का काम करते हैं, Tentaclocyst, ज्यान रखना, question number 14 on your screen, बहुत अच्छा सवाल, बहुत ही importance, बहुत ही अच्छा सवाल, the generic name of common jellyfish, common jellyfish का, जो jellyfish होती है, उसका generic नाम क्या है, Aurelia, Phycelea, Venetula, या Gorgonia, बताईए, the common name, या generic name of jellyfish, सबी लोग बताओ, देखता हूं कौन बताथा, क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, 24 का, 24 का, 24 का, 24 का, 24 का, एकता दुबे देती है, right answer, सबसे पहले, बाकि सभी मित्र कह रहे हैं, सबस्का, Aurelia, Aurelia, क्या बात, क्या बात है, दोस्त, बिलकुल, Aurelia is the generic name of jellyfish, jellyfish का, जो generic name है, उसे हम क्या कहते हैं, Aurelia, question number 25 आपके screen पर, 25 नमबर प्रसन आपके screen पर क्या कह रहा है, which one of these nidarians, निमन लिकित में से, which one of these nidarians, निमन लिकित में से, कौन सा एक nidarians है, sea archin, sea horse, sea animal, sea cucumber, बताइए भाई, सभी के नाम के आगे, sea लगा दिया, sea archin, sea archin, उसके साथ सा लिखा गया, कौन सा भाई बताइए, sea horse, sea cucumber, या sea animal, ये जितने की जितने members हैं, जो sea archin, sea horse है, it is the member of, किसके भाई बताइए, sea archin और sea horse, अगर हम sea archin की बात करते हैं, member of किसके भाई, echinom dermata का member है, ये member किसका है, echinom, आपने का किसका member है, echinom dermata का member है, किसका member है, Echino, C Cucumber भी किसका member है, तो ये भी भाई Echino, आपने का member किसका है, तो बताईए मित्र, Echino, Dermata का member है, किसका member है, Echino, Dermata का, बड़ C Anemone, C Anemone is the member of Nadarians, ये C Anemone किसका member है, C, क्या बात है, C Anemone को Metid Dream बोलती है, तो आपने का, C Anemone Metid Dream is the member of, क्या बात है दोस्त, क्या बात है, सभी की सभी answer कर रहे हैं, यही होती है तैयारी, यही होती है पढ़ाई, जब प्रक्टिस करते हैं, जब तैयारी करते हैं, त 50% सभलता आपको अज़ित होती है, और आप जो मेहनत कर रहे हो, जब रसी लगाता निकलती रहती है, तो पत्थर भी किस जाता है, सिलक्शन क्या चीज़ है, आप इसर के नगर प्रियागराज से बैठकी सभलता के लिए, यहां से आगास कर रहे हो, जब प्रियागराज की तो सिलक्शन भी इसर आपको ही देंगे, तो इसलिए पढ़ते रहे हैं, मेहनत करते रहे हैं, सभी सात्यों को हमारा भरपूर धेर सरा आसिरवाद भी बना रहता है हमेशा, कोईस्चा नंबर, कोईस्चा नंबर, जैनरिक नेम आप सीफर, अभी मैंने बताया था, जैनरिक नेम आप सीफर, मैंने कितनी बार बताया, इसका जैनरिक नेम है, बताइए भाज, ठीक, ठीक, कोई बात नहीं वाइए, हैपी बड़ दे, चलिए दोस्त, चलिए, सभी साती, फटा-फट, जल्दी से, ऑवेलिया, क्या बात है, क्या बात है, सभी के सभी साती, एंसर कर रह जैलिया इस डा जैन्रेक नम आफ इस का सीफर क्योश्टन नमबर टॉनटी सेवन आपके स्क्रीन पर प्रसंट्सन क्या सत्ताइथ सी आने मोर बिलांग टुदा ऐस ट्लास सी आने मॉर किस क्लास का मेंबर है सील इंट रिटर का आपने का है विडरर जओगा का Skyfo Jowa का, Antho Jowa का, अगर सवाल ये पूचा जाता है, बताईए, C Anemone, C Anemone is the member of which class, तो ये किस class का member है, तो बताईए, C Anemone is the member of, बताईए दोस्त, ये member of किसका है, बताईए, बताईए, C Anemone, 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 आफ हैड्र जोवा और इसको हम क्या कह देते हैं सी फर कह देते हैं क्या कह देते हैं आपने का सी फर भी कह देते हैं तो बताइए मित्र जब पूछ रहा है यहां पर क्या जब पूछ रहा है क्या पूछ रहा है कि सी एनिमान और सी एनिमान हम किसे कहते हैं सी एनिमान हम किसे क वह बोलते हैं, Metry, Metry DM, बोल देते हैं, कितने लोगों ने इसका answer D किया, क्या वात है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बेरी गुर साती हो, 27 का सवाल का सही answer क्या होगा, D, और सभी साती, सभी मित्र इसका कर रहे है, है राइट एंसर प्रसन नंबर 28 आपके बहुत अच्छा सवार और गन पाइप कोरल सीज नौन एस फंजिया टीवी पोरा है लियो पोरा आपने का एस्टेरी या स्टेरी बताईए सब्सक्राइब जल्दी पूचा गया जब और गन आप पाइप इस्टार लगा लो इस्टार लगा लेंगे सवाल में और यह भाई बहुत बार सवाल पूचा गया पीजी टी पीजी टी के लिए बेरी इंपोर्टेंस क्या यह फंजिया को बोलते हैं टीवी पूरा को बोलते हैं हिलियो पूरा को बोलते हैं क्या बात है क्या बात है टीवी पूरा टीवी पूरा टीवी पूरा टीवी पूरा सभी के सभी बेस्ट है टीवी पूरा सभी के सभी साथी एंसर कर रहे हैं इसका सही जवाब क्या होगा TB pora, TB pora को क्या कह जएते हैं, बताए साथियों, जो TB pora है, इसे organ pipe कह देते हैं, किस klaimer का member है, तो इसका बाई, खाई, गलास अगर पूचा जाएगा, तो किस क्लास का मेंबर है एंथो जुआ क्लास का मेंबर है तो बेतरीन सवाल 28 का सभी लोगों ने एंसर दिया पीवी पूरा कुश्चन नमबर 29 आपके स्क्रीन पर बहुत अच्छा सवाल भाई इस ट्यार लगा लो दा साइंट पिक नेम आप रेड कोरल जिसको मूंगा कहते हैं क्या बोलते भाई मूंगा बताए रेड कोरल किसे कहते हो मूंगा बताए दोस्त मूंगा किसको कहते हैं रेड कोलर रेड कोरल मूंगा जो मूंगा होता है बताए ये कहलाता है फंजिया को पीवी फोरा मस्का को या रेनिला को, या कोरेलियम रबरम को, बताइए साती हो, फड़ा भड़ जल्दी से दीजिए एंसर, कोईसर नमबर 29 आपके स्क्रीन पर है, बताइए साथी, जो मूगा होता है, इसको रेड कोरल कहते हैं, और ये किसका मेंबर है, बताइए किसका मेंबर है, ये भी आप मुझे कमेंट्स की माद्यम से बताएंगे, कि रेड कोरल या मूगा, ये किसका मेंबर है, आपने का, इसक किस क्लास का मेंबर है तो दियान रखना क्लास किस का मेंबर है एंथो एंथो जुआ का मेंबर है किस क्लास का मेंबर है एंथो जुआ का मेंबर है तो भाई सभी के सभी साथी answer दी पा रहे हैं और मैं देख पा रहा हूं इस सवाल का बहुत सारी मित्रों ने answer दिया Red Coral Muga Coralium यह member है और यह Antho जो आपके इंपर है बिलकुल इसको आपने Great Barrier Reef Great Barrier Reef जो होता है वो भी आपने का कौन मनाता है Coralium Rabraaf ही formation करता है चलिए question number 30 आपके screen पर प्रसन संक्या 30 which one of the following has by radial क्या कह रहा है किसमें पाई जाती है by radial symmetry जब बात करता है by radial symmetry की तो पाई जाती है आसे सबी में पाई जाती है तो यहां पर बात करते है कि सकी में metridium कि किसकी बात करते हैं metridium कि तो ये भी किस class का member है अभी मैंने बताया था इसका भी class इसका भी class क्या होगा बताइए भाई n तो जोगा और n तो जोगा class के आज बहुत सारी सवाल आप लोगों ने किये और इसका metridium c animon इसमें कौन सी symmetry पाई जाती है तो by radial symmetry पाई जाती है और इसका सही जवाब क्या होगा d 100% right answer होगा अरे भाई बहुत सारे मित्र तो ये बता रहे है जेली फिस नहीं होगा इसका answer क्या होगा c animon और बहुत ज्यादा important सवाल है ये कई बार पूचा गया कई बार पूचा गया अगर पूचा जाता है क्या बताएंगे मित्र सी animon मैं बताएंगे बेतरी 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 और आज की सेशन के चलते हैं लोग last question की तरफ अब हमें लगता है question number 31 question number 31 आपके screen पे corals belong to the phylum अब सवाल ये पूच लिया कि जो corals होते हैं वे किस phylum से belonging रखते हैं पूरिफेरा से नाइडेरिया से एनलेडा से मोलसका से जब बात corals की करेगा जब बात corals की करेगा coral reef की करेगा तो बताइए भाई जो coral होते हैं ये किस phylum से belong करते हैं coral reef का formation coral चटानों का निर्माड करते हैं क्या पूरिफेरंस ये तो sponge होते हैं ये नहीं करते हैं 뭐가粉 करते कोरल का formation करने वाले मेंबर्स किसमें आते हैं तो नाइडेरिया में आते हैं और जितने लोगों ने answer का बिल्कुल दो question के answer गलत हो गए अच्छा बाकी सब सही है, बहुत अच्छा अगर दो गलत हो जा रहे हैं, तो कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन एक भी गलत नहीं होना चाहिए, अगर आप हमारे बेर जारती हैं, तो एक भी सवाल गलत नहीं होना चाहिए, 100% डेना आपको आना चाहिए, क्योंकि ऐसे सवाल अगर परिच्छा में आएंगे, तो सभी की सभी भाती, सभी की सभी में तरफ question करेंगे solve, कलिए, और ये था session का last question, तो सातियों, जो session का last question था, वो हम लोगों ने complete किया, जितने भी साति क्लास से जड़े हुए थे, उनने बेहतरी धर्ग से किया है questions को solve, कलिए, सभी सातियों को, चंद्रा इंस्टिट, चंद्रा इंस्टिट, चंद्रा इंस्टिट, इलहावाद की YouTube चैनल पर, बहुत-बहुत स्वागत है, और रात्री 9 बजे, आप राजीव सर के साथ जुड़ कर, और करते हैं, प्रसनों की धुआधार तरीके से practice, तो जितने भी साति, बिल्कुल class धुआधार हमिशा रहता है, और जो साती, जो साती हमारे class कर रहे हैं, question और लाया करिए, questions बेटा बहुत लाया अब questions अगर मैं ज्यादा लेकर आऊं, बतालागा मैं तो questions, वा, क्या वात है प्रिंस जी, केवल तीन गलत हुआ, जल्दी में वो भी, हाँ, बिल्कुल वो भी गलत नहीं होता आपका, मैं समझ रहा हूं, आपका 100% questions आई जाएंगे, सभी के सभी साती, जितने भी साती class से जड़े हुए हैं, बताएंगे comments की मादें से, तो कैसा रहा आज का ये session, राजीव सर के साथ, चंदरा इस्टिटीट इलावाद की YouTube चैनल पर, जी बिग्यान, TGT, PGT, बायोजी का practice session, तो सभी लोग बताएंगे comments की मादें से, मैं आप सको एक्षी ज़रों बता दूं, कि offline बैस साथ बजे से, चंदरा इस्टिट का कट्रा ब्रांच में, TGT, PGT, बायोजी का 8 नमबर से शरू हुआ, लगातार डेमो ग्लासिस चल लई है, जिन सातियों, जो साती प्रियागराज में, इलावाद में उपस्ते थे, जो offline बैस ज़रों करना चाहते है, इवनिंग बैस फुल है, वो complete होने बाला है, लेकिन new batch, एक दम fresh space, नया topic, starting से शुरू किया हुआ हुआ, तो जो साती यहाँ पर उपस्तित हैं, वे सवी के सवी साती offline ज़रों कर चकते हैं, online batches भी नए शुरू हो चुके हैं, जिन लोगों के सातियों में, जो लोग के भाई वहन, जितने करके, और अपने course को complete करके, और selection को करने का काम करें, अपने माता पिता का नाम रोशन करें, अपने गुरूआ का मान मढ़ाए, अपने सेत्र का नाम रोशन करें, जिस सेत्र में रहेंगी, वहाँ पर नाम रोशन करेंगी, तो बिलकु सातियों, बिलकु सातियों, बहुत अ जे चंद्रा इंस्टिट्यूट इलावाद के यूट्यूब चैनल पर मैं उपस्तित होता हूँ TGT PGTG बिग्यान की प्रक्टिस सेशन के साथ तो सभी लोग रहा करिए तयार अधिकांसिताल लोगों को जोड़ा करिए जितने ज्यादा साथी हमारे क्लास से जुड़ेंगे उतना ही मज़ा आएगा questions को solve करने में जब answer आते हैं खड़ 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 तो questions एक अलग juice के साथ हम लोग solve कराते हैं तो सभी सातियों को आज के लिए तना काफी है it's enough for this thank you so much and good night all of you मैं देख पा रहा हूँ बहुत सारे साती हैं जो लगातार क्लास से जड़े हुए हैं क्लास को अटेंड कर रहे हैं थेंक्यू सो मच PDF के लिए बहुत सारे लोग हैं लगातार कहरें सर कि टेलिग्राम पर PDF प्रोवैड करवा दीजिए ठीक है भाई मैं 100% प्रयास करता हूं कि आपको PDF अब टेलिग्राम पर मिलना सुरू हो जाएगी थेंक्यू थेंक्यू सो मच फार दर सेशन